हलो अबरिबन वेल्कम तो दो चैनल अगरिकुल्च्ट्रल स्टेडीज मेरा नाम है दिवागर खत्री और आज का यह जो वीडियो है वो सॉइल साइंस सब्जेक्ट के एक कोर्स टाइडल problematic soils and their management के एक topic land capability classification पर है land capability classification जैसे हम short में LCC भी कहते हैं हम चारेंगे कि यह क्या होता है और इसकी क्या need है और किस तरह से यह classification किया गया है यानि कि land capability classification के अंदर कौन-कौन सी classes है सब classes है और साथ में units जो होती है इस classification के अंदर वो क्या होती हैं और उन्हें किस तरह से हम learn कर सकते हैं वो इस वीडियो के दरान हम जानने वाले हैं तो चलिए अब हमने topic को start करते हैं जो की है land capability classification अना तो यहाँ एक word यूज़ कर रहे हैं हम capability capability word का क्या मतलब बहता है पहले यह जानते हैं कि it is an inherent capacity of land inherent word का मतलब inherent मतलब की उसके अंदर की ही property है land के अंदर यह property यह capacity already available है inherent capacity है of land to perform at a given level for a general use कि किसी general use के लिए हम उसे किस लेवल तक काम में ले सकते हैं उसकी जो capacity है उसे हम क्या कह रहे है capability ओके तो अब इस capability की basis पे जो land का classification किया जा रहा है उसी पर हम क्या कह रहे है land capability classification कह रहे है तो इसकी definition क्या कही जा सकती है it is an exercise for interpretative grouping and grading of soil it is an exercise for interpretative grouping interpretative grouping मतलब इस तरह से grouping की जाए जो की हमें information provide कर आए कोई and grading for soil कि किस grading की soil है अच्छी soil है बुरी soil है इस तरह से grading की जाए उसकी soil की according to their potentialities and limitations कि उसका कितना potential है कितना potential या कह सकते है capability है according to their potentialities and limitation और किस हद तक क्या limits है उसकी जहां तक उसे use किया जा सकता है तो यह classification जो होता है उसे हम कहते है land capability classification या short में कहा है तो हम LCC ठीक है क्यों करते है आप यह तो देखिए it gives information of productivity of land अलेगे लेंड की productivity की information मिल जाएगी हमें से मान लेजिए आपको already मालूम है किसी land की productivity का अंदाजा है कोई अंदाजा लगा रखते हैं तो उसी तरह से तो आप उसे use लेंगे कि अगर मान लेजिए कि वो अच्छी land है जहां cultivation अच्छे सी किया जाता है किया जा सकता है तो वहां पर production of course ज्यादा किया जाएगा और अगर कोई ऐसी जमीन है जहां हमें पता है कि वहां पर cultivation करना पॉसिबल नहीं है तो वहां अगर फिर भी अगर हम cultivation कर रहे हैं तो फिर वो तो मुर्खता ही होगी न क्योंकि उससे फिर हमारा time और पैसा दोनों खराब होगी तो इसलिए कुल मिला कि हम land capability classification करते हैं ताकि हमें एक information मिल जाए किसकी productivity of land की अब हम बात करने वाले हैं कि यह land capability classification किया कैसे जाता है तो देखिए यहां हम capability classes पढ़ते हैं और फिर पढ़ते हैं capability capability subclasses और लास में बढ़ते हैं capability units के बारे में तो capability classes जो है वो हम देखते हैं आठ classes होती है यहां पर आठ classes होती है तो मतलब इनको roman language में लिखा जाता है लोमन counting में लिखा जाता है कि first second third fourth fifth sixth और अफ्कॉस seven eight अना तो हम देखेंगे कि यह जो आठ classes है उसके अंदर सी जो शुरू की चार classes है न वो cultivation land के अंदर आते हैं मतलब जहांपे cultivation possible है उसे हम कहा सकते है cultivation land मतलब first second third and fourth class जो होगी इसके अंदर वो तो क्या होगी cultivation land के अंदर आएगी और बची भी मतलब fifth, sixth, seventh और eighth वो होगी वो non-cultivational land के अंदर आएगी मतलब जहांपे cultivation या कैसे हम खेती possible नहीं है वो किस के अंदर आएगी तो non-cultivational classes के अंदर आएगी ठीक है तो इस तरह से हम इन आठ classes के बारे में एके करके अच्छे से detail में पढ बढ़ेंगे capability subclasses के बारे में, subclasses का मतलब यह हुआ कि in classes की भी precisely information जब देनी हो, तब subclasses भी उसके अंदर बढ़ाई जाती है, जैसे कि हम कहा सकते हैं, यह चार तरह की होती है, EWSC, क्या होती है इन कोच्छे से बढ़ेंगे अभी हम, और उसकी बाद हम देखेंगे कि capability units क गर हमें information देनी हो, तो हम capability units का भी use करते हैं, तो इस तरह से जानेगे कि हम land capability classification किस तरह से किया जाब है, ओके, तो चलिए अब हम land capability classification की classes के बारे में बात करते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि 8 तरह की classes हैं, जिनको हम Roman counting के अंदर लिखेंगे जैसे कि 1st, 2nd, 3rd and 4th, 5th, 6th, 7th, नेक्स में बढ़ेंगे जो की, तो यहां जो हम देखें, 1st से लिकर 4th तक ही classes हैं, वो cultivational lands है, बतलब यहां पर खेती की जा सकती है, cultivational lands, तो उसके अंदर हम देखते हैं, सबसे जो पहली class है, 1st class है, उसको green color से represent किया जाता है, अब यह colors क्यों दिये गए हैं, green, yellow, pink, blue, तो जाता है, तो उसके लिए अलग लिक तरह से हम colors का use करते हैं, तो वो कौँ से है, green, yellow, pink, and blue, इस तरह से colors का use किया जाता है, maps के अंदर, तो देखिए, सबसे पहली class के अगर हम बात करें, जो 1st class है, तो 1st class के अंदर क्या होता है, कहते हैं, कोई चीज 1st class है, तो वो 1st class में एकदम अच्छे चीजी दे रखी जाती है, तो वैसा यहां समझ लो, कि यहां हम सारी best सीजी कहेंगे, हाना कैसे, कि best for the agricultural crops, मतलब best for all agricultural crops, मतलब सारी तरह की crops जो है, वो उगाई जा सकती है, यहां cultivate की जा सकती है, किस के अंदर, 1st class के अंदर, ठीक है, और देखो क्या, क्यो erosion, salinity and other causes, मतलब other causes मतलब कह सकते हैं, कि erosion जो होता है, wind erosion हुआ, water erosion हो गया, तो वो मतलब मिट्टी का पानी या हवा के साथ दर दर हो जाना, या हम कह सकते हैं, और कह सकते हैं, salinity, इस तरह की जो, हाना, salinity मतलब समझ सकते होंगे, आप जिसके अंदर, salt affected soil है, इस तरह की problems और नहीं होती, इनके अंदर, तो इस लिए हम कह सकते हैं, यह best तरह की lands है, वो कौन सी होगी, first class वाले lands होगी, अब देखो second class कौन सी होगी, भाई, इस से थोड़ी सी कम, मतलब इसके अंदर कुछ कम होगा, क्या कम होगा, देखो moderate soil है, fertility है, इतनी अच्छी नहीं है, जैसे best थ हैं कि थोड़ी सी gentle slope होती है, gentle slope होती है, तो of course, क्या होगा, पानी के साथ, मिटी दर दर हो सकती है, erosion हो सकता है, तो इसके लिए, लेकिन यहाँ पर cultivation किया जा सकता है, कैसे, suitable for permanent cultivation, permanent मतलब कि हर साल वहाँ पर cultivation होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, with soil and water conservation practices, water और soil को conserve करने वाली, अलग-अलग practices का proper use करते हुए, अगर हम cultivation करें, तो यहाँ पर भी असानी से cultivation किया जा सकता है, तो इस तरह की जो class है, उसे हम second class के रहे हैं, अब देखो जो third class होगी ना, तो वो third class के अंदर हम क्या कह सकते है, पिंक कलर सिर्पेजान कर रहे हैं, और क्या है, various conservation है, यह conserve used, such as, मतलब अलग-अलग तरह की conservation measures हम यहाँ पर काम लेने, अलग-अलग तरह की conservation methods जो है, वो और जदा apply करने पड़ते हैं हम यहाँ पर, क्यों क्यों कि हम देखते हैं, यहाँ जो slope है, वो और जदा होगी, steep हम कह सकते हैं कि slopes होती है, तो वहाँ पर क्या होता है, पानी टि cultivation हो सके, तो contour bunds हो गए, credit bunds हो गए, और इस तरह की अलग-अलग practices का जहाँ ज्यादा use किया जाता है, cultivation के लिए, तो वो जो class है, वो कौन सी होगी, तो वो third class के अंदर आ रही है, ठीक है, और at class, fourth क्या होगी class, देखो, अब यह तक हम क्या समझ रहा है, यह first class सबसे बढ़ि cultivation, कभी कबार occasionally cultivation कर रहा जाएगा वहाँ पर, तो हो सकता है, वहाँ पर possible हो, लेकिन यहां क्या cultivation बहुत limited है, बढ़ा मुश्किल से किया जाएगा cultivation, because of law, soil depth, जैसे हम first class के अंदर गहाँ थे, सबसे best है, सारी soil depth वगेरा, तो यहां क्या हो जाएगी, law soil depth होगी, slope क्या हो जाए होगी, erosion होगा और drainage की problems होगी, तो इस तरह कि अलगलग problems की वज़े से हम देखते हैं, कि क्या होगी, यहां जो fourth class है, वहाँ पर अच्छे से cultivation नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो समझ आगे होगी, आपको की cultivation की, cultivational lands की हम चार classes देखते हैं, first to fourth, तो इस तरह से आप अब तक लगातार बढ़ती जा रही है, मतलब जहां first class को बहुत अच्छे तरीके से, अलग-अलग तरीके से काम में लिया जा सकता है, सारी तरह की crops लिया कैसकते है, agricultural practices वहाँ पर possible है, तो वहीं हम देख रहे हैं, जो fourth class है, उसके अंदर limitations बहुत जादा है, तो हम देख रहे हैं कि लगातार limitations जो है, वो बढ़ती जा रही है, तो same as अब जो आगी की चार classes है, जब उनको हम study करेंगे, जो की वास्ता में क्या है, non-cultivational classes है, अब तक हमने जो शुरू की चार classes बढ़ी थी, वो क्या थी, cultivational classes थी, अब fifth, sixth, seventh और eighth जो है, वो non-cultivational classes है, तो इनके अंदर भी similarly आप यही जा रहेंगे, कि लगातार limitations जो है, वो बढ़ती जा रही है, कैसे बढ़ती जा रही है, अब देखते हैं, देखिए, जो fifth class है, उसे map पे हम dark green color से represent करते हैं, वहीं जो sixth होती है, उसे orange color से represent किया जाता है, seventh जो होती है, उसे brown color से, और वहीं हम देखे, eighth class जो होती ह है, उसे purple, यह हम कहा सकते हैं, कि violet color जो होता है, उसे represent करते हैं, ठीक है, अब देखिए, fifth class के बारे में बयात करते हैं, जो fifth class है, वो limitations are impractical to remove, मतलब यहाँ जो land की limitations है, वो impractical है remove करने के लिए, मान लीजे कौन सी problems तो देख लीजे, ऐसा मान लीजे, कि कोई जमीन है, वहा महां पर उसको सुधार करना practically possible नहीं है, या possible है भी तो को इफायदेमन्द वाली बात नहीं है, जैसे कि मान लीजे, कि हमें already मालूम है, कि स्क्रिट क्लास की productivity ज्यादा अच्छी नहीं है, और फिर भी हम यह कोशिश कर रहे हैं, कि उसके अंदर से जो problems हैं, मान लीजे, stones व remove their limitations, जो limitations है उसको practically remove करना possible नहीं है, इसलिए हम इसको कहां यूज करते हैं फिर, तो देखिए, that their use is mainly to pasture, forest land, और the wildlife food, इसलिए हम इसको कहां यूज करते हैं, तो हम देखते हैं कि जो pasture है, यानि कि जो animals वगेरा होते हैं, उसको चराने के लिए, तो उसके लिए काम में ले सक सकते हैं, forest land होगे, कि जंगल है बहुत बड़ा, तो वहाँ पे जो उसका production मिल सकता है, जैसे की woods वगेरा होगे, industry के लखडी वगेरा चाहिए होती है, तो उसके रह से, forestry का जो production हमें चाहिए, तो उस तरह से उसको काम में लिया जा सकता है, wildlife food वगेरा हमें चाहिए, तो व वहाँ क्या है, यहाँ limitations थोड़ी, अपकोस और बढ़ जाएंगी, क्या बढ़ेंगी, कि these are shallow soils, मतलब यहाँ जो मिट्टी है, वो shallow होगी, shallow मतलब कैसे, कि मतलब छिछली हिंदी में बोलते हैं, मिट्टी, ज्यादा अच्छी मिट्टी नहीं हो सकती, तो उस तरह से हम कह सकत हो थी, उसमों pasture वगयरा करना या grazing और forestry करना भी थोड़ा और मुश्किल हो रहा है, यहाँ limitations थोड़ी और बढ़ रही है, एक खास बात हम देखते हैं, कि grazing should be regulated to prevent the damage of the plant cover, मतलब यहाँ ऐसा नहीं है कि अपने animals को छोड़ देंगे, तो जितना चरना चरते रहो बहले कोई द to prevent the damage of plant cover, plant का जो cover है वो एकदम खतम नहीं होना चाहिए, तो समझाई, इस तरह से हम कह सकते हैं, class 6 के बारे में, अब देखें अब 7th class के बारे में, यह जो 7th class है, उसे map पे brown colors represent किया जाता है, और यह हम देखते हैं, steep rough eroded land है, मतलब steep बहुत ज़्यादा क्या होगी, यहाँ soil also include droughty swampy land, मतलब यहाँ पे drought आना, swamp आना, मतलब इन सब चीजों की भी हम क्या कहते हैं, दिखते देखते हैं, मतलब कह सकते हैं, कि drought आप मतलब समझते हैं, सूखा अगरा जो होता है, तो वो ज़्यादा problems देखे जाती है, वो भी problems आती है, मतलब severe risk to damage even when used for pasture and forestry, मतलब pasture और forestry करना भी यहाँ पे क्या है, पॉसिबल नहीं है, मतलब इतना ज्यादा severe risk है, क्यों कि यहाँ पे drought, swamp इस तरह की कुछ दिखते भी आ जाती है, तो समझ जा रहा है, मतलब और limitations बढ़ गई हैं, किसके अंदर, क्लास 7th के अंदर, और 8th के अंदर, आप समझे चुके होगी क कि एकदम ही खराब land होगी, यहाँ इस से बुरा तो कुछ होई नहीं सकता, क्या, जैसे कि very rough land, not suitable even for the woodland और grazing, नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ अगर कुछ अगर हम management लगा रहे हैं, कुछ limited time तक pasture और forestry में काम ले सकते हैं, लेकिन यहाँ तो बिल्कुल ही नहीं ले सकते, हाँ reserve for waste recreation और wasteland consideration, या तो इसे ही consider कर दिया जाता है, कि यह wasteland है, यहाँ फिर कचरा डाल सकते हैं, या फिर कह सकते हैं, जो waste product का management होता है, उसके लिए काम में ले सकते हैं उसको, या हम कह सकते हैं कि इसको recreation के लिए छोड़ दिया जाता है, कि खुछ time बात, कुछ सालों तक यह land अगर पड़ी जाती है, तो हो सकता है, यह fertile हो जाए, या environmental conditions के साथ वापिस recreate हो जाए, मतलब थोड़ दंकी हो जाए, इस तरह से हम कह सकते हैं कि हमने यह fifth, sixth, seventh और eighth class के बारे में जाना, जो कि non-cultivational है, यह cultivation possible नहीं होता, तो हम इसको pasture और हम देखते हैं, main forestry के लिए काम म capability classes, अब अपन पढ़ते हैं कि capability subclasses क्या होती है, तीकि subclasses जो है, वो वास्तों में क्या है, और precisely information देने के लिए बनाई है, जैसे कि मान लिजे, third class है कोई, उसके अंदर उसके आगे हम कुछ एक particular alphabet लगा देते हैं, जैसे कि EWS या C, EWSC क्या होता है, अभी बात करते हैं, ल मतलब कि किसी particular land के अंदर main problem क्या है, main body class तो बता दी, लेकिन उस class के अंदर main particular problem क्या है, उसके बारे में अगर हम information देना चाते हैं, तो वो subclasses के दूरू दी जाती है, ठीक है, तो जैसे कि देखिए, अगर उसके आगे E लगाया गया है, तो E का मतलब क्या होगा, वहाँ प Sturb हो जाना, उसका structure disturb हो जाता है, या gullies वगेरा बन जाती है, एलोजन के अलगले types होते हैं, तो उस वज़े से main problem वो hazard वहाँ पे उसकी है, तो उसको हम ये represent करेगा, वहाँ पे E, और अगर देखिए, वहाँ अगर W लिखते हैं, हम तो W का मतलब होगा, वहाँ water logging की problem है, water logging मतलब पानी जो है, वहाँ ठेर जाता है, वहाँ drainage अच्छा नहीं है, वहाँ wetness जादा है, उसके हम देखते हैं, soil की humidity बहुत जादा हो रखिए, वहाँ पे ariation अच्छा नहीं है, कह सकते हैं कि वहाँ पानी इतना जादा भरावाए तो oxygen ही नहीं मिल पारी plant को, तो इस कह सक सकते हैं, इस तरह से हम कह सकते हैं कि water logging की problem को represent करना हो, तो हम उसे W से represent करते हैं, वहीं अगर हम कहें S, EWS, S पे आ चुके हैं, S जो है, soil related root zonal hazards, root zonal hazards मतलब क्या होगा कि root zone जो होता है पादेगा, वहाँ पे अगर मानली ज्यादा stones है, salinity ज्यादा है, या हम कह सकते हैं कि वह ज्यादा alkaline हो रहा है, तो उस तरह की problem को root zonal hazards को दिखाने के लिए हम उसके आगे S को use करते हैं, S subclass को use करते हैं, वहीं अगर हम कहें C, तो वो related होता है climate से, C for climate, तो climate का क्या मतलब हुआ, कि मानली जी कि environment का temperature को ज्यादा हो रहा है, कम हो रहा है, या कह सकते हैं, atmospheric humidity, pressure, और rainfall precipitation, ये सब phenomena's जो हम पढ़ते हैं, वो सारे उसको disturb कर रहे हैं, plant की growth को, या कह सकते हैं, उस land को effect कर रहे हैं, उस particular land पे dependent है, जो चीज़े जो है, वो किसमें आती है, climatic hazards के अंदर आती है, ठीक है, तो सब classes आपको अब तक समय जा चुगी होंगी, कि सब classes क्या होती है, EWSC, EWSC मतलब एक तरह की problem, या आप समझ सकते होंगे, चाहते होंगे इस बारे में तो, लेकिन आप देखिए, लास्ट जो element है, land capability classification का वो है, capability units, units का क्या मतलब हुआ, कि इनके अंदर भी precisely information देनी है, तो units का अस्तमाल करो, इसको आप समझीए, कि these are depending upon the management practices, management practices मतलब कि किस तरह से manage क या जाना चाहिए उसको, उसकी preciseful information देना चाहिए, preciseful मतलब particular special information देना चाहिए, तो उसके लिए हम कहों से use करते है, capability units को use करते है, ठीक है, अब capability units भी कैसे हम देख सकते है, या तो one होगी, या two होगी, इस तरह से एक दो units बताई जाती है, यहाँ यहने example लिया है, example से आपक अच्छे समझ आएगा, माली जी कहीं लिखा है, third S, third S का मतलब third class है, land की class कौन सी है, third class है, S मतलब क्या है, soil related root zonal कोई problem है, ठीक है, root zonal problem है, अब root zonal problem कौन सी है, इतनी सी बात से तो को सामने वाला नहीं समझेगा ना, कि third zone है, third class वाली है, root zonal problem है, लेकिन कौन सी root zonal problem है, third S1 लगाया हुआ है, तो one का मतलब भुआ कि वहाँ पे हो सकता है, कि वो stony condition को represent किया जाए, अना, यहां अगर माल लिजी, decided है, कि one का मतलब यह है, कि stony condition है, तो वहां उसको represent किया जा सकता है, दूसरी unit है, तो वहाँ उसको wetness को दिखा सकती है, अना, कि वहाँ ज़जदा पानी है या क्या सकते हैं कि कोई और precise full information देनी हो इस तरह से हम क्या करते हैं और जदा information देने के लिए capability units का इस्तमाल करते हैं ठीक है इस तरह से तीन components हमने complete कर लिए एक इसके land capability classification के जो कि थे capability classes, capability subclasses and at last capability units तो ये था हमारा आज का वीडियो, इस वीडियो के अंदर हमने land capability classification के बारे में अच्छे से बात करी और इस वीडियो से related जो भी content है उसकी pdf नीचे description box में available है और साथ में अगर आप general agriculture की knowledge and questions answers में interest रखते हैं तो आप हमें instagram, facebook या telegram पर follow कर सकते हैं और साथ में इसी तरह की वीडियो के लिए जुड़े रही agricultural studies से